हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो श्यूर लेर्निंग फॉर मोर अपडेट्स लोग इन्ट वेपसाइट www.shuarelearning.in इस वीडियो में आपके लिए लाया हूँ कि जो नीट 2019 का एक्जाम रहे गा उसका डिफिकल्टी लेवल क्या हो सकता है बेस्ट अपॉन जेई मेंस एक्जाम जैसे कि आप सब लोग जानते हैं जेई मेंस के एक्जाम चल रहे हैं तो वो किस टाइप के आ रहे हैं किस टाइप अगर जीव एक्जाम के हिसाब से हम डिफिकल्टी लेवल देखे तो अनका है मॉडरेट तू टू डिफिकल्ट फिजिक्स मौडरेट बट टाइम कंजूमिंग कैमेस्ट्री इजी बट लैन थी तो यह डिफिकल्टी लेवल है एक्जाम का तो हम कह सकते हैं कि बायो थोड़ी डिफिकल्ट आ सकती है बट फिजिक और कैमेस्ट्री सेम रहने वाली है तो आप उस हिसाब से अपनी त्यारिया कर सकते हैं तो इसके बाद में बताता हूं कि जो एक्सपर्ट्स की जो एडवाइज है अभी इस टाइम जही एक्जाम को देखते हुए एंटी की तरफ से वो यही है सबसे पहली तो रीड एंसी आटी एंसी आटी अपनी स्ट्रॉंग कर लीजे जो उनका एक्जाम आया है क्टेमी इन सब्सक्राइब को वह भी काफी हद तक एनसी आटी से ही आया है उनके जो बेस कॉंसेप्ट से सारे एंसी आटी से आये हैं सेकेड़ सॉल्व पर यह सब यह तो आपको हर को हर को बोलेगा कि सेंपल पर सॉल्व करें जा सेयला प्रीविस एर के आंसर कोक्शन पर करके प्रिपेर रखें अपने नीट एक्जाम के लिए तो यह तीन टिप्स थी और मैंने बताया कि कैसे एक्जाम आया था और कैसा आपका आ सकता है तो यह एक न्यूस थी आपके लिए अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिए और ऐसी रेगुलर अपडेट के लिए हमारे चैनल शिवा लड़नी को जबरू सब्सक्राइब करिए आप बाकी वीडियो से चेक कर सकते हैं हमारी बिलते हैं नई वीडियो में नई जानकेरियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार